वंदे मातरम, आप देख रहे हैं network10 और मैं हूं आपके साथ पूजा अग्रवाल। आपको सीधे लिए चलते हैं देहरादून, जहां पर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी क्या कुछ कह रहे हैं, सुनिए।
सभी का आभारी हूँ कि 4 जुलाई 2021 से मैंने मुख्य सेवक के रूप में काम करना शुरू किया। आप सभी का लगातार सहयोग, अपनी शुभकामनाएं और बहुत से हमारे जो हमारे वरिष्ठ हैं, बड़े भाई समान जो मित्र हैं और पत्रकारों में जो हमारे से छोटे हैं, हमारे छोटे भाई के समान, सभी ने, किसी ने शुभकामनाएं दी, किसी ने समर्थन किया, किसी ने स्नेह दिया और ये जो भी समय मिला था वो समय पूरा हो गया और आचार संहिता लागू हो गई है। लोकतंत्र का महापर्व शुरू हो गया है। हम अपनी प्रदेश की जनता के सामने जा रहे हैं। इस समय में थोड़ा, क्योंकि कोरोना महामारी भी है और कोरोना महामारी के कारण से और हमारे प्रदेश में जिस प्रकार की भौगोलिक परिस्थितियां हैं, उन भौगोलिक परिस्थितियों में चुनाव थोड़ा विषम परिस्थितियों में भी है, लेकिन उसके बावजूद भी चूंकि हमारे लिए दोनों ही चीजें जरूरी हैं, लोगों की जान माल की सुरक्षा भी और लोकतंत्र के इस महापर्व में अपना अपना सबका भाग लेना, योगदान देना। और इसको लेकर हमने आचार संहिता 8 तारीख को लागू हुई थी, हमने उससे पहले ही, चूंकि <clears throat> corona तेजी से फैल रहा था, हमने 7 तारीख से ही 16 तारीख तक सभी प्रकार के जितने भी आयोजन थे, धार्मिक आयोजन, सामाजिक आयोजन, रैलियां, जुलूस, इन सभी को हमने प्रतिबंधित किया था। और
इसी बीच बड़ी खबर आपको बता दें, दिल्ली दौरे पर हरियाणा के सीएम मनोहर लाल केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव, अश्विनी वैष्णव से मुलाकात की। रेल मंत्री से प्रदेश की रेल परियोजनाओं को लेकर चर्चा हुई, कई रेल परियोजनाओं को लेकर बनी सहमति। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर दिल्ली दौरे पर हरियाणा के सीएम मनोहर लाल पहुंचे हैं। केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव, अश्विनी वैष्णव से मुलाकात की। रेल मंत्री से प्रदेश की रेल परियोजनाओं को लेकर चर्चा हुई, कई रेल परियोजनाओं को लेकर सहमति भी बनी है। तो बड़ी खबर आपको बता दें, जहां रेल परियोजनाओं को लेकर किस तरह से इन्हें मजबूत किया जाए, इसको लेकर चर्चा की गई है। रेल मंत्री से प्रदेश की रेल परियोजनाओं को लेकर चर्चा की है हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने। आपको बताते चलें कि इस दौरान कई रेल परियोजनाओं को लेकर सहमति भी बनी है।
RRTS देखिए, इंफ्रास्ट्रक्चर का जितना आगे महत्व बढ़ रहा है उसमें चाहे हमारा रेल इंफ्रास्ट्रक्चर हो चाहे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर हो, उन सब के बारे में लगातार हम लोग प्रगति अपनी कर रहे हैं। तो आज जैसे रेलवे मंत्री जी के साथ बैठ करके कुछ प्रोजेक्ट्स के ऊपर चर्चा हुई है, उसमें जैसा दिल्ली से हिसार तक की जो नई रेलवे लाइन बनाने की बात आई है, उसमें एक नया सुझाव भी आया है जिसके ऊपर अब विचार करेगा डिपार्टमेंट कि उसको एक RRTS के आधार के ऊपर एलिवेटेड एक रेलवे लाइन ऐसी बनाई जाए ताकि फास्ट जो स्पीड की ट्रेन है वो उसमें संभव हो सके। क्योंकि जैसे ही एयरपोर्ट हिसार का बनता है तो दिल्ली एयरपोर्ट के साथ जोड़ करके जितना फास्ट ट्रेन उस पर चलेगी उतना उसमें लाभ मिलेगा।
तो दिल्ली दौरे पर हरियाणा के सीएम मनोहर लाल पहुंचे हैं और उन्होंने केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव और अश्विनी वैष्णव के साथ मुलाकात की, जहां पर रेल मंत्री से प्रदेश की रेल परियोजनाओं को लेकर चर्चा हुई। और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारी संवाददाता ईशा ठाकुर इसी खबर पर फोन लाइन पर जुड़ चुकी है। ईशा, दिल्ली दौरे पर हरियाणा के सीएम पहुंचे हैं और साथ ही उन्होंने ये सुनिश्चित किया कि रेल परियोजनाओं को किस तरह से मजबूत किया जाए, किस तरह से पुख्ता किया जाए, इसको लेकर चर्चा हुई है। क्या कुछ पूरी जानकारी आपके पास इसको लेकर?
जी बिल्कुल, देखिए हरियाणा के मुख्यमंत्री की अगर बात करें, इस वक्त वो दिल्ली में मौजूद हैं और एक एक करके जो केंद्रीय मंत्री हैं उनसे मुलाकात कर रहे हैं और कहीं ना कहीं जो राज्यों से जुड़ी हुई समस्याएं हैं या राज्यों को किस तरीके से विकसित करना है वो सब लेखा जोखा एक खाका उनके समक्ष रखा जा रहा है। क्योंकि कोविड के चलते पिछले 2 साल की अगर हम बात करें जो विकास कार्य है वो रुके हुए थे। आज रेलवे मंत्री से उन्होंने मुलाकात की है जिसमें खास तौर से हिसार को लेकर जो नई रेलवे लाइन बनानी है उस पर मुख्य तौर से यहाँ पर चर्चा हुई है और इस रूट पे फास्ट ट्रेन चलेगी। और जो रेलवे मंत्री हैं उनकी तरफ से भी आश्वासन दिया गया है कि क्योंकि केंद्र में बीजेपी की सरकार है और हरियाणा में भी बीजेपी की सरकार है, ऐसे में डबल इंजन की सरकार की बात करें तो सहयोग के साथ हरियाणा में कार्य किया जाएगा। तो खासतौर से नई रेलवे लाइन।
बिल्कुल ईशा, देखिए डबल इंजन सरकार के नेतृत्व में कार्य किया जा रहा है और इसमें सुनिश्चित यही किया जा रहा है कि लोगों को कोई परेशानी ना हो और राज्य का विकास हो। तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। वहीं हरियाणा के कृषि मंत्री जेपी दलाल बहादुरगढ़ के डाबौदा गांव में पीने के पानी की योजना का शुभारंभ करने पहुंचे। 2 करोड़ की लागत से गांव वालों के लिए पीने के पानी की स्कीम का शुभारंभ किया गया। इस दौरान जेपी दलाल ने कहा कि मछली पालन, बागवानी और पशुपालन जैसे काम करके आदमी आमदनी बढ़ाई जा सकती है उनकी। और उन्होंने कहा कि किसान की आमदनी बढ़ाने की बात तो कही जाती है, लेकिन धान और गेहूं से आमदनी नहीं बढ़ेगी। इसके लिए तो फसल विविधीकरण और साथ ही बागवानी, मछली और पशुपालन जैसे काम किसानों को करने होंगे। इस दौरान कृषि मंत्री ने माना कि गांव में पीने का पानी नहीं है और खेतों में जल भराव है। उन्होंने कहा कि इसके लिए सरकार ने योजना चलाई है। जिस खेत में पानी का स्तर ऊपर है उस पानी को जमीनी स्तर से नीचे करने के लिए सरकार की योजना है। इसके लिए किसान को कृषि विभाग की वेबसाइट पर अप्लाई करना होगा। 50,000 का कुल खर्च प्रति एकड़ आएगा, जिसमें से 45,000 सरकार देगी और 5,000 किसान से लिया जाएगा।
आज गांव में दुर्भाग्य की बात है कि आज़ादी के 70 साल बाद भी दिल्ली के इतने पास के गांव, जहां खेतों में पानी भरा हुआ है, गांव में पीने के पानी की समस्या है, तो उसके इंतज़ाम करने के लिए गांव में मीठा पानी मिले, 2 करोड़ की योजना का आज शुरुआत की गई है, जिससे 70 लीटर की प्रति व्यक्ति के हिसाब से पूरे गांव को पीने का पानी मिले।
पीने के पानी की व्यवस्था नहीं और जल भराव की समस्या ज़्यादा।
और हमने जो पीछे जो वाटरलॉग्ड एरिया है, रोहतक और झज्जर ज़िले का आधा इलाका लगभग पानी से भर गया है, ज़मीन खराब हो गई है। इसके लिए योजना बनाई है हरियाणा सरकार ने कि परफोरेटेड पाइप डाल करके इस पानी को, ज़मीन के पानी को तोड़ा जाए, नीचे ले जाया जाए।
वहीं हरियाणा के शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए 26 जनवरी तक सभी स्कूल कॉलेज बंद करने का निर्णय लिया है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा, कोविड-19 महामारी के बढ़ते मामलों के मद्देनजर विद्यार्थियों की सुरक्षा के लिए सरकार द्वारा राज्य के स्कूलों और कॉलेजों को 26 जनवरी तक बंद रखने का निर्णय लिया गया है। ऑनलाइन शिक्षण जारी रहेगा, जिसमें आगामी परीक्षा की तैयारी पर केंद्रित होकर स्कूल और कॉलेज आवश्यक कार्रवाई करेंगे। वहीं यमुनानगर के सिविल अस्पताल में शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने कोरोना कंट्रोल रूम का शुभारंभ किया। साथ ही यमुनानगर में हेल्थ आईडी बनाने में प्रथम आने पर कर्मचारियों को सम्मानित भी किया, क्योंकि हेल्थ आईडी बनने से मरीज का पूरा खाका डॉक्टर के पास रहता है और मरीज की जांच करने में देर नहीं लगती।
प्रकार से कोरोना के पेशेंट दोबारा से बढ़ने शुरू हुए, तो जिन लोगों को 9 महीने पहले ये डोज लग चुकी थी तो उनको दोबारा से बूस्टर डोज दी जा रही है ताकि उनकी इम्यूनिटी और मजबूत हो तो उससे उनका बचाव हो सके। इसी प्रकार से कोविड कंट्रोल रूम यहाँ पे बनाया गया है और वो कोविड कंट्रोल रूम में किसी को जैसे जो होम आइसोलेशन में है तो उनके लिए एक व्यवस्था की है कि दिन में एक बार उनको फ़ोन पे सारी सारी उनकी स्थिति के बारे में जानना, उनको उनका मार्गदर्शन करना कि उन्हें क्या करना है और उनका स्वास्थ्य कैसा है, किस प्रकार की उनकी ज़रूरत है। तो यहाँ पे एक ऐसा कंट्रोल रूम बनाया, उसमें दिन में एक बार जरूर उस पेशेंट के साथ वो बातचीत हमारे डॉक्टर करते हैं।
वक्त फिलहाल एक छोटे से ब्रेक का है, जल्द लौटेंगे खबरों के साथ।
रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस वॉश, इसमें है क्यूकम्बर के प्योर एक्सट्रैक्ट्स जो नेचुरली चेहरे को मॉइस्चराइज रखे। ये कोई कॉस्मेटिक नहीं, आयुर्वेदिक औषधि है।
क्या आप दुबले पतले कमजोर हैं, आपकी सेहत नहीं बनती, भूख कम लगती है, वजन नहीं बढ़ता? दरअसल मेन बात खाना पीना खाना नहीं है, मेन बात है खाया पिया लगना। और अगर खाया पिया लगेगा ही नहीं तो सेहत बनेगी कैसे? इसलिए हमारी संस्था सन्यासी आयुर्वेदा ने एक ऐसी दवा बनाई है जो कि आपके पाचन तंत्र को, आपके लीवर सिस्टम को ठीक करने का काम करती है, ताकि आप जो भी खाएं उसका पूरे का पूरा निचोड़ आपके शरीर को लगे, आपकी भूख बढ़े, खाया पिया सही से लगे, नया खून बने, हड्डियों में जान आए, वजन बढ़े, ताकत बढ़े, चेहरे पर नूर आए और आप मोटे तगड़े खूबसूरत पर्सनैलिटी के मालिक बन जाए। यह दवा पूरी तरह से आयुर्वेदिक होती है। इसका शरीर पर कोई भी साइड इफेक्ट, कोई भी नुकसान या दुष्प्रभाव नहीं होता। लड़के लड़कियां दोनों इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और पहले 15 दिन के अंदर ही आपको इसका असर महसूस हो जाएगा। सिर्फ 699 रुपए की पूरे एक महीने की दवा होती है और आप इसे घर बैठे 0114545454545 पर फोन करके दवा मंगवा सकते हैं।
अपनी स्किन को दीजिए आयुर्वेद की देखभाल।
अपनाएं आयुर्वेदिक रूप मंत्रा। रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस वॉश, इसमें है क्यूकम्बर के प्योर एक्सट्रैक्ट्स जो नेचुरली चेहरे को मॉइस्चराइज रखे। ये कोई कॉस्मेटिक नहीं, आयुर्वेदिक औषधि है।
चलिए ब्रेक के बाद बात करेंगे सोनीपत की, जहां पर सोनीपत के नागरिक अस्पताल में भी कोविड-19 की बूस्टर डोज लगाने का शुभारंभ किया गया। इस दौरान फ्रंटलाइन वर्कर, हेल्थ वर्करों और 60 साल से ऊपर के बुजुर्गों को बूस्टर डोज लगाई गई। जिले में करीब 62,500 लोगों को बूस्टर डोज लगाए जाने का लक्ष्य रखा गया है। रिपोर्ट देखिए।
हरियाणा में तेजी से पैर पसार रहे कोरोना और इसके ही वेरिएंट ओमिक्रॉन की रोकथाम के लिए वैक्सीनेशन का काम तेजी से जारी है। प्रदेश में ज्यादातर लोगों ने वैक्सीन की पहली डोज लगवा ली है। वहीं करीब 80% लोगों को दूसरी डोज लगाकर वैक्सीनेट किया जा चुका है। ऐसे में अब सरकार और स्वास्थ्य विभाग ने प्रिकॉशन डोज की भी शुरुआत कर दी है। सोनीपत जिले में भी आज से इसका शुभारंभ कर दिया गया। जिले में फ्रंटलाइन वर्कर, हेल्थ वर्करों और 60 साल से ऊपर के लोगों को प्रिकॉशन डोज लगाने का काम शुरू कर दिया गया है। सोनीपत में बूस्टर डोज लगवाने के लिए लोगों में जबरदस्त उत्साह देखने को मिला। बुजुर्ग भी बूस्टर डोज लगवाने के लिए वैक्सीनेशन सेंटर पर पहुंचे। सिविल अस्पताल के स्वास्थ्य कर्मी अभिषेक कुमार ने बताया कि बुजुर्गों में बूस्टर डोज को लेकर काफी उत्साह देखा जा रहा है।
Senior citizen, health worker, frontline worker को वैक्सीन की प्रिकॉशन डोज लगाई जा रही है। बूस्टर डोज मैम बहुत ज़रूरी है कोरोना के चलते हुए।
वहीं उप civil surgeon doctor Adarsh Kumar ने लोगों को ज्यादा से ज्यादा मात्रा में इस अभियान से जुड़ने की अपील की। उन्होंने बताया कि जिले में 62,500 लोगों को बूस्टर डोज लगाने का लक्ष्य रखा गया है।
आज 10 तारीख से बूस्टर डोज लगाई जा रही है, तो जो हेल्थ वर्कर्स थे फ्रंट लाइन पे, जो सेकंड डोज के बाद जिनको 9 महीने हो गए उनको आज थर्ड डोज। तो मैंडेटरी है, गवर्नमेंट के इंस्ट्रक्शंस हैं, जिससे इम्यूनिटी और बूस्टअप हो जाएगी। इसके अलावा जो 60 साल से ज़्यादा एज है और जिनको कोमॉर्बिड कंडीशन है उनके भी आज शुरू करेंगे। मैंने भी आपने लगवा ली है।
जिले में 15,292 हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, जिसमें 14,554 फ्रंटलाइन वर्कर और 32,654 बुजुर्गों को यह बूस्टर डोज लगाई जानी है। सोनीपत में कोरोना पॉजिटिव केसों की संख्या में भले ही लगातार इजाफा होता जा रहा हो, लेकिन राहत की बात यह है कि कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का कोई भी पॉजिटिव केस अब तक यहां नहीं मिला है। हालांकि लगातार स्वास्थ्य विभाग लोगों से कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए वैक्सीन लगवाने के लिए अपील कर रहा है। साथ ही साथ लोगों से अपील भी की जा रही है कि वे कोविड-19 की सभी गाइडलाइन का पालन करें ताकि प्रदेश में पैर पसार रहे कोरोना संक्रमण को कम किया जा सके। सोनीपत से network10 के लिए कविता शर्मा की रिपोर्ट।
और कुरुक्षेत्र में भी बूस्टर डोज लगवाने के लिए भारी संख्या में लोग पहुंच रहे हैं। सरकारी अस्पताल LNJP में पहुंचकर लोगों ने बूस्टर डोज लगवाई। बता दें कि कुरुक्षेत्र रेड जोन में शामिल है, जहां तेजी से कोरोना बढ़ रहा है। LNJP अस्पताल के सिविल सर्जन डॉक्टर SS Mehla ने लोगों से जल्द से जल्द वैक्सीन लगवाने और सावधानी बरतने की अपील की है।
आज 10 जनवरी से पूरे देश में health care worker, front line worker और जो हमारे मोर देन 60 इयर्स के कोमॉर्बिड कंडीशन है, उनको प्रिकॉशनरी डोज लग रही है, कोविड वैक्सीनेशन की स्टार्ट हुई है, जिसके तहत LNJP civil hospital में अब तक लगभग 23 लोगों का वैक्सीनेशन हो चुका है और धीरे धीरे ये संख्या बढ़ेगी। हमारी कोशिश ये रही।
वहीं गोहाना में स्वास्थ्य विभाग की ओर से स्कूलों में लगातार कैंप लगाकर 15 से 18 साल के उम्र के बच्चों को वैक्सीन लगाई जा रही है। अब तक गोहाना में 4000 से ज्यादा बच्चों को वैक्सीन का टीका लगाया जा चुका है। वैक्सीन लगवाने के लिए बच्चों में काफी उत्साह दिखाई दे रहा है। हालांकि हरियाणा सरकार ने 12 जनवरी तक सभी स्कूलों को बंद करने के आदेश दे दिए थे, लेकिन स्वास्थ्य विभाग के कहने पर सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में 15 से 18 साल तक की उम्र के बच्चों को बुलाकर उनको वैक्सीन लगाने का काम किया जा रहा है। गोहाना स्वास्थ्य विभाग के डॉक्टरों की माने तो गोहाना में हर रोज 3 से 4 स्कूलों में वैक्सीन के कैंप लगाए जा रहे हैं और अब तक 4000 से ज्यादा बच्चों को टीका लगाया जा चुका है। इसके अलावा हेल्थ चेकअप कैंप भी लगाए जा रहे हैं।
देखिए, हमारे लगातार 15 प्लस को कवर करने के लिए लगातार कैंप चल रहे हैं, ख़ासतौर पे स्कूलों में, क्योंकि बच्चे हैं, सेंसिटिव मामला है और ये अगर हॉस्पिटल में जाएंगे तो नो डाउट हॉस्पिटल में क्राउड है, कोविड पॉजिटिव केसेज भी रिपोर्ट हो रहे हैं। तो इस सब बातों को ध्यान में रखते हुए हमने कंसर्न स्कूल में ही उन बच्चों को वैक्सीनेशन की सुविधा उपलब्ध करा दी गई है।
हमें ये मतलब बहुत अच्छा लगा, सर ने जो ये व्यवस्था कर रखी है, ये बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन किया गया है। यहाँ पे सभी डेकोरम को फॉलो करते हुए सभी का ये इनिशिएटिव है कि बच्चों को अच्छे तरीके से वैक्सीन लगाई जाए, उनकी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी का मैटर है।
नूह में कोरोना के केस तेजी से बढ़ रहे हैं। नूह में 17 नए केस आने के बाद कुल एक्टिव केसों की संख्या 57 हो गई है। वहीं दूसरी ओर अब तक वैक्सीन की 9,40,678 डोज लग चुकी है। नूह जिले में कोविड रोधी वैक्सीन के लिए 9,40,678 आंकड़ा हासिल कर लिया गया है। जिले में 15 से 18 साल तक के किशोरों को 16,617 वैक्सीन लगाई जा चुकी है। Civil surgeon doctor Surendra Yadav ने लोगों से अपील की है कि वैक्सीन की दोनों डोज जरूर लगवाएं।
केसेस पूरे स्टेट में बढ़ रहे हैं और ओमिक्रॉन का केस हमारे डिस्ट्रिक्ट में अभी एक भी नहीं आया है। और जो केसेस हैं वो टोटल इस टाइम एक्टिव केसेस 57 है। सभी जो है ना स्टेबल है, सभी अपने घर पे इलाज ले रहे हैं। केसेस डेफिनेटली पिछले एक सप्ताह में रैपिडली बढ़े हैं, जो इस वेव में एक्सपेक्टेड भी था।
और अच्छी बात ये है कि सीरियसनेस ना बराबर है। मैं तो लोगों से ये अपील करूंगा कि अपना वैक्सीनेशन जल्दी जल्दी करवाएं, मास्क का यूज़ करें, घर से बाहर ना निकले, बहुत ज़रूरी हो तो ही निकले, मास्क यूज़ करके निकले। ये 10-15 दिन अगर ये स्ट्रिक्टली लोग करेंगे तो जो है ना हम यहाँ से जल्दी निकल जाएंगे।
वहीं गोहाना में लगातार बढ़ते कोरोना के मामलों के चलते अब पुलिस प्रशासन ने शहर में सख्ती दिखानी शुरू कर दी है। पुलिस ने शहर में बिना मास्क लगाकर घूमने वालों के खिलाफ चालान काटने का अभियान चलाया। इस दौरान 3 दर्जन से ज्यादा लोगों के चालान काटे गए जिन्होंने मास्क नहीं पहना था। इसके अलावा शाम 6 बजे के बाद दुकान खोलने वालों 2 दुकानदारों के खिलाफ भी कार्रवाई की गई है।
हाँ, इस बारे में जो सरकार से गाइडलाइन प्राप्त हुई है उनके अनुसार हम कार्रवाई कर रहे हैं। कुछ लोगों के मास्क के चालान भी किए हैं और जो दुकानदार निर्धारित समय से आगे दुकान खोल रहे हैं उनके खिलाफ हमने FIR भी अभी उनके दर्ज की है।
सर, कितने लोगों के खिलाफ चालान किए होंगे, कितने दुकानदारों के खिलाफ किए होंगे?
2 FIR दर्ज की हैं हम। दुकानदार जो लिमिट समय से ज़्यादा खोल रहे हैं उनके खिलाफ 2 FIR की हैं और चालान तो हम डेली कर रहे हैं, डेली 20, 25, 30 चालान की एवरेज हम कर रहे हैं।
और फरीदाबाद के सिविल अस्पताल में आज बम निरोधक दस्ते को अचानक देखकर इलाज कराने आए लोगों और अस्पताल स्टाफ में हड़कंप मच गया। तब तक लोगों की सांसें अटकी रही जब तक लोगों को ये मालूम नहीं चल गया कि ये केवल रूटीन चेकिंग है और मात्र 26 जनवरी को लेकर की जा रही है। तस्वीरें फरीदाबाद के सिविल अस्पताल बादशाह खान की है, जहां पर एक बार तो सभी बम निरोधक दस्ते को देखकर हैरत में पड़ गए कि आखिर अस्पताल में बम निरोधक दस्ता क्यों पहुंचा है, कहीं अस्पताल में कोई बम तो नहीं। लेकिन जब उनसे पूछा गया तो टीम ने बताया कि ये एक रूटीन चेकिंग है और ये चेकिंग 26 जनवरी को लेकर की जा रही है। पुन्हाना उपमंडल के लोहेंगा कला गांव में बरसात के कारण उजीना ड्रेन में पानी ज्यादा आने से खेतों में खड़ी फसल जलमग्न हो गई। करीब 50 से 60 एकड़ गेहूं और सरसों की फसल में पानी भरने से किसानों का लाखों रुपए का नुकसान हो गया। किसानों ने जल भराव के कारण बर्बाद हुई फसल का आरोप सिंचाई विभाग के अधिकारियों पर लगाते हुए प्रशासन से कार्रवाई की मांग की है। किसानों का आरोप है कि सिंचाई विभाग के कर्मचारियों की लापरवाही के कारण किसानों को लाखों रुपए का नुकसान हुआ है। किसानों का कहना है कि ड्रेन के पानी को नियंत्रित करने के लिए बांध बनाया गया है, लेकिन वहां सिंचाई विभाग के अधिकारी मौजूद नहीं रहते, जिसकी वजह से जब ड्रेन में पानी ज्यादा भर गया तो उसे नियंत्रित करने के लिए कोई कर्मचारी नहीं था। किसानों का कहना है कि अगर सही समय पे पानी को नियंत्रित कर लिया जाता तो फसलों में पानी नहीं भरता।
मार लिया। क्या नाम है जी आपका?
जमशेद है जी, लींगा कला जी।
जमशेद, कौन सा गांव है? बता नहीं।
ये पानी जी 2 दिन हो गए इसको भर गए, फुल फुल भर गया एकदम 2 दिन में। और जो अपना ये गेट है ये ख़राब हो रहे हैं जी इनका, इन पर नहीं कोई रहता है। जो रहता है जिसकी ड्यूटी है वो यहाँ पे आता ही नहीं है, महीना से महीना नहीं आता, 6-6 महीने नहीं आता। उनके लिए के कुछ भी हो, खेतों में कुछ मत हो, उनके लिए के कुछ नहीं है जी।
तो करीब
और अपनी
कितने खेतों में जो पानी भरा है?
जी अब तो ये लगा ले 100 की लाइन में पानी भर गया है।
यहाँ
ये पानी भरने का कारण ये है जी, नहर के जो गेट हैं वो दोनों गेट ख़राब हैं और ख़राब होने के कारण ये पानी यहाँ ओवर हो रहा है। पानी ओवर होने के बाद में खेतों में चढ़ रहा है ये पानी। लगभग 100-150 किला की जो है फसल ख़राब हो चुकी है इसमें।
तो करीब कितना पानी, अगर बात करें कितना पानी होगा इससे?
लगभग 2.5-3 फुट पानी खेतों में चढ़ा हुआ है।
तो कोई प्रशासनिक अधिकारी यहाँ
ना कोई अधिकारी यहाँ पर नहीं आया, ना अब तक कोई देखने को आया इसको। ये पानी भरने का कारण ये है जी।
तो हरियाणा के नूंह की ये खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर 50 से 60 एकड़ जमीन में लगी फसल बर्बाद हो गई, जिसके कारण किसानों को भारी नुकसान हुआ है। हालांकि किसानों का आरोप है कि अगर सिंचाई विभाग लापरवाही न बरतता तो आज ये हाल न होता। और इसी बीच एक बड़ी खबर आपको बता दें, दिल्ली पुलिस के 4 वरिष्ठ आईपीएस अधिकारियों का तबादला किया गया है। आईपीएस SBK Singh DGP Mizoram Delhi लौटे और आरपी उपाध्याय डीजीपी अरुणाचल प्रदेश वापस दिल्ली आए हैं। Special CP Satish Golcha DGP Arunachal Pradesh बने और special CP crime Devesh Chandra Srivastava DGP Mizoram बनाए गए हैं। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं दिल्ली से, जहां पर पुलिस के 4 वरिष्ठ आईपीएस अधिकारियों के तबादले किए गए हैं। IPS SBK Singh DGP Mizoram Delhi लौटे हैं और आरपी उपाध्याय डीजीपी अरुणाचल प्रदेश वापस दिल्ली आए हैं। वहीं special CP Satish Golcha DGP Arunachal Pradesh बनाए गए। Special CP crime Devesh Chandra Srivastava DGP Mizoram बनाए गए हैं। और ये लिस्ट भी हम आपको दिखा रहे हैं, जिसमें आप देख सकते हैं चारों ही आईपीएस अफसर के नाम हैं जिनके तबादले किए गए हैं। एक बड़ा प्रशासनिक फेरबदल किया गया ये, और आरपी उपाध्याय उनका पद भी बदला गया है। तो वहीं पंजाब पुलिस ने इंटरनेशनल सिख यूथ फेडरेशन समूह द्वारा समर्थित एक बड़े आतंकी मॉड्यूल का खुलासा किया है। पुलिस ने 6 लोगों को गिरफ्तार किया है और इसी के साथ पुलिस ने पठानकोट आर्मी कैंप पर हमला किया और हथगोले हमलों को भी सुलझा लिया है।
तो आपको बता दें कि ये बड़ी सफलता हाथ लगी है, जहां पर पंजाब पुलिस ने इंटरनेशनल सिख यूथ फेडरेशन समूह द्वारा समर्थित एक बड़े आतंकी मॉड्यूल का खुलासा किया है। इसी के साथ इस बुलेटिन में बस इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार आगे भी जारी है। आप देखते रहिए network10. जय हिंद।
रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस वॉश, इसमें है क्यूकम्बर के प्योर एक्सट्रैक्ट्स जो नेचुरली चेहरे को मॉइस्चराइज रखे। ये कोई कॉस्मेटिक नहीं, आयुर्वेदिक औषधि है।